Hello friends, welcome back to my channel Sonali's corner. ये भी वीडियो मेरा बैक टू बैक अभी जा रहा है गेट UNREADY WITH ME. तो चलिए यहाँ पे भी मैं ये लुक मैंने क्रिएट किया था रेड एंड वाइट कुर्ती के साथ कुछ कॉम्बिनेशन करके मेकअप लुक। तो वही वाला मेकअप लुक मैं अभी अनरेडी वाला फ़ोटोशूट कर मतलब शूट कर रही थी। तो सबसे पहले यहाँ पे भी मैं जो भी इसका यही जो है क्लींजिंग मिल्क वही मैं यूज़ कर रही थी। तो यहाँ पे मैं सबसे अच्छे से उसको मसाज कर लूँगी क्लींजिंग मिल्क के साथ। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे कॉटन की मदद से अच्छे से मेकअप को रिमूव कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं शायद बेला वोस्टे की कॉटन पैड्स यूज़ कर रही थी। तो ये कॉटन पैड के साथ बहुत अच्छे से मेरा आ, ये मेकअप रिमूव हो रहा था और ये सॉफ्ट भी है बहुत। मैं सेकेंड बार उसको फिर से रीअप्लाई किया वो वाला लोशन को, क्योंकि मैंने यहाँ पे ना जो काजल और काजल यूज़ किया था वो थोड़ा वाटर प्रूफ था और मतलब अच्छे से नहीं हटता है, तो फिर से मैंने यूज़ कर लिया, क्योंकि अच्छे से मेकअप को रिमूव करना भी ज़रूरी होता है ना, तो इसीलिए मैंने ये फिर से किया। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे ना बायोटिक का आज पूरा एक जो सनटैन हटाने वाला जो कॉम्बो होता है वही वाला मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। तो ये है बायो हनी फेयरनेस वाला फेस वॉश है। तो पहले मैंने अपने फेस को अच्छे से वेट कर लिया था वाटर की मदद से। एंड उसके बाद मैं अच्छे से मसाज करूँगी अपने फेस पे ये उसके साथ, मतलब फेस वॉश के साथ। एंड देखिए मैंने यहाँ पे फेस वॉश से क्लीन कर लिया है। अभी मैं उसके बाद करूँगी क्या, स्क्रबिंग करूँगी। तो ये बायो पपाया फेस स्क्रब है, सभी को पता है। ये नायका में, पर्पल में, फ्लिपकार्ट में, अमेज़न में कहीं पे भी मिल जाएगा, आप लोग इजीली इसको बाय कर सकते हैं। और ये जो आ, मतलब रेंज मैं दिखा रही हूँ बायोटिक का, तो ये वाला आप लोगों को अंडर थ्री हंड्रेड के अंदर में मिल जाएगा पूरा ये रेंज। और ये बहुत ही अच्छा एक प्रोडक्ट है, तीनों ही प्रोडक्ट बायोटिक का। बायोटिक का यहाँ पे मैं टैन रिमूवल जो फेस पैक है वही मैं यूज़ कर रही हूँ। ये पहले भी मैंने यूज़ किया है, आ, ये वाला मेरा पहले ख़त्म हो गया था, ये सेकंड परचेस है या थर्ड परचेस है मेरा। तो यहाँ पे मैं इसको अच्छे से फेस पे प्लेस करने के बाद मैं क्या करूँगी, इसको रख दूँगी ये पूरा फिफ्टीन मिनट्स से ट्वेंटी मिनट्स के लिए। एंड रखने के बाद आप कुछ भी काम कर सकते हैं, कोई भी काम कर सकते हैं, लेकिन अच्छे से इसको ड्राई होने दीजिएगा, ठीक है। और ये जो मतलब तीन प्रोडक्ट है, इससे ना क्या होता है, बहुत ही इजी और जल्दी हम लोगों का स्किन में जो टैन होता है या फिर जो दाग रहता है, काले, काला काला जो दाग हो जाता है एक्ने की वजह से, पिंपल की वजह से, या फिर फ्रिकल्स हो जाता है, पिगमेंटेशन हो जाता है, वो अच्छे से हल्का करने में मदद करता है। और ये मैं यहाँ पे एक जो अभी आया है ना स्किन, मतलब क्या बोलते हैं मैं भूल गई, वही वाला मैं यहाँ यूज़ कर रही थी। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे निविया का सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। एंड यही तक था मेरा स्किन केयर यहाँ पे। आप लोग भी ऐसे स्किन केयर कीजिए। एंड मैंने यहाँ पे टोनर वाला क्लिप भूल गई थी, तो टोनर भी मैंने यूज़ किया था, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ भी करने से पहले, मेकअप करने से भी पहले आप स्किन केयर कीजिए एंड मेकअप करने के बाद भी अच्छे से स्किन केयर कीजिए, तभी स्किन ठीक रहेगा। Bye bye, tata.